नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता, मैं NewsClick में आप सबको स्वागत कर रहा हूं। आज का चर्चा का विषय है कि ये जो पहले अध्यादेश फिर कानून लाया भारत सरकार ने, ये कानून लेने के, ये कानून लागू करने के पहले, कानून संसद में पास करने के पहले सरकार सचमुच अलग-अलग लोगों से बातचीत किया, उनका पर-, परामर्श लिया, उनसे वार्तालाप किया? यही है सवाल। क्योंकि हमारे साथ अंजलि भारद्वाज जी है, सामाजिक कार्यकर्ता है। उन्होंने सूचना का अधिकार का जो कानून है इसके इस्तेमाल करके बहुत सारे सवाल उठाया और सवाल का जो जवाब आया, हमें लग रहे, हम सबको लग रहे कि सरकार जो कह रहे, जो मंत्री जी कह रहे हैं, जो सबसे उच्च न्यायालय में सरकार कह रहे हैं, ये सच है कि नहीं, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा एक प्रश्न चिन्ह आ गया। तो अंज-, अंजलि जी धन्यवाद, आपने NewsClick का दर्शक को आपका समय दिया। तो हमारे कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने कहा कि बहुत लोगों से बातचीत किया, वाइड स्प्रेड कंसल्टेशन। और हमारे, अ, कृषि मंत्रालय का जो सचिव है संजय अग्रवाल जी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट, भारतवर्ष के सबसे उच्च न्यायालय, उन्होंने लिखित रूप में याचिका में, याचिका में उन्होंने लिखित रूप में दिया कि ये जो हम सूचना दे रहे हैं इसमें कोई सवाल नहीं उठता। I will dispel the erroneous notion that the, that the claims that have been put by the protesters, peddled by the protesters, कि सरकार, उन्होंने, उनका कहना है कि ये जो, आ, हमारे जो किसान, हमारे जो कृषक लोग जो दिल्ली के बाहर आंदोलन कर रहे हैं, उन लोग कह रहे हैं सरकार किसी से बातचीत नहीं की। और कानून लाने का, अध्यादेश लाने का पहले अध्यादेश लाएगा जून महीना में, जब महामारी एकदम शीर्ष में था, उसके बाद संसद में आया, लोकसभा राज्यसभा में, कि लोगों से बातचीत करने के बाद ये अध्यादेश लाया है और ये कानून लाया है। क्या सचमुच सरकार सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं?
जी, धन्यवाद परंजॉय जी। देखिए, हम देख रहे हैं पूरा देश में किस तरह से किसान सड़कों पर उतरे हुए हैं। दिल्ली की सरहद पर इतनी कड़क सर्दी में किसान बैठे हैं और उनकी ये मांग है कि जो तीन कृषि कानून जो लाए गए हैं उन्हें रिपील किया जाए, उन्हें सरकार रद्द कर दे और नए सिरे से बातचीत करके कानून लाए। अब ऐसे में एक बड़ा सवाल सभी के मन में था कि क्या पहले बातचीत नहीं हुई, और उसी को ध्यान में रखते हुए दिसंबर के महीने में RTI एप्लीकेशंस लगाई गई सूचना के अधिकार कानून के तहत और सवाल पूछे गए। देखिए, बातचीत करने के लिए कुछ जरिए हैं हमारे लोकतंत्र में। अगर सरकार कोई कानून बनाती है तो सरकार की एक प्री लेजिस्लेटिव कंसल्टेशन पॉलिसी है 2014 की, मतलब कि कोई भी बड़ा पॉलिसी या कानून लाने से पहले सरकार को उस पॉलिसी के तहत लोगों से विचार विमर्श करना पड़ता है, कंसल्टेशन की जरूरत होती है। और उस पॉलिसी में ये सीधा लिखा गया है कि कोई भी कानून लाने से पहले कानून का एग्जैक्ट ढांचा, क्लॉज बाय क्लॉज, कानून में क्या लिखा गया है वो 30 दिन पहले कैबिनेट में जाने से लोगों के सामने रखा जाएगा और लोगों के विचार बुलाए जाएंगे, उनसे कमेंट्स लिए जाएंगे, फीडबैक लिया जाएगा। तो सूचना के अधिकार कानून में हमने एक सवाल जो पूछा था वो ये है कि सरकार ने प्री लेजिस्लेटिव कंसल्टेशन पॉलिसी के तहत, जो सरकार की खुद की पॉलिसी है, उन्होंने कहां पर ये जो तीन Farm Laws हैं, कृषि कानून हैं, इन्हें कहां रखा, किस वेबसाइट पे डाला, किधर किधर लोगों को बताया कि हम ये तीन कानून ले लेके आने वाले हैं या ऑर्डिनेंस जो आपने कहा वो लेके हम आ रहे हैं। इसमें सरकार ने जवाब में ये कहा कि हमारे पास ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो इसका मतलब सीधा सीधा ये होता है कि सरकार ने प्री लेजिस्लेटिव कंसल्टेशन पॉलिसी का पहला पड़ाव ही क्रॉस नहीं किया। उन्होंने तीनों कानूनों को कहीं पर डाला ही नहीं, वेबसाइट में, पब्लिक डोमेन में कहीं डाला ही नहीं। अगर आप कानून का ढांचा ही लोगों को नहीं बताएंगे, किसानों को नहीं बताएंगे, तो वो अपने विचार कैसे रखेंगे, वो कंसल्टेशन कैसे होगी। दूसरी चीज, जी हाँ, दूसरी चीज, इकोनॉमिक टाइम्स में एक वरिष्ठ ऑफिशियल ने अपना बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि ये भ्रमित किया जा रहा है लोगों को, और इसको डिस्पेल करने के लिए उन्होंने कहा कि हमने तो बहुत लोगों के साथ विचार विमर्श किया था, कानूनों के ऊपर हमने एग्रीकल्चरल इकोनॉमिस्ट से बात करी, फार्मर से बात करी, मंडी ऑफिशियल से बात करी और उसके बाद फिर हम ये कानून लाए थे।
अंजलि जी, अच्छा, आप आप कहिए, आप खत्म कीजिए।
तो एक और RTI एप्लीकेशन में ये पूछा गया कि आप बताइए आपने किस किस से चर्चा करी, किन तारीखों पर चर्चा हुई, क्या कंसल्टेशन हुई। उसके जवाब में भी सरकार में जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री का, उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसे रिकॉर्ड नहीं है। और जब मीडिया में ये बात आई तो एक और जवाब भेजा गया कि हम बता नहीं सकते हैं under section eight one B of the RTI act कि आपको सूचना नहीं दे सकते क्योंकि ये जो सारा मामला है ये कोर्ट में है। अब अगर हम एट वन बी देखें कानून का, उसमें ये लिखा है कि अगर कोर्ट ने मना किया हो आपको देने से ये सूचना, तब आप नहीं दे सकते। कोर्ट तो खुद पूछ रहा है सरकार से कि आपने क्या कंसल्टेशन की, क्या विचार विमर्श किया, आप हमें बताइए, तो कोर्ट मना नहीं कर रहा है। तो ये इलीगल डिनायल हुआ जो भी वो कह रहे हैं।
अच्छा तो इसका मतलब आप जो कह रहे हैं, सरकार आपको बता रहे हैं, आप सूचना का अधिकार के माध्यम से सवाल उठाया और केंद्र सरकार कह रहे हैं कि हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, हमारे पास किसी किसी के पास कुछ रिकॉर्ड नहीं है कि ये अध्यादेश लाने के पहले, ये कानून का लागू लाने के पहले हम अलग अलग लोगों से विचार विमर्श किया। इसका मतलब हमारा कृषि मंत्री माननीय श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी और हमारे जो कृषि मंत्रालय का सचिव जो है संजय अग्रवाल जी, जो हमारे सबसे उच्च न्यायालय में जो याचिका में लिखित रूप में दिया, वो सच नहीं कह रहे? साफ़ साफ़ कहिए ना, झूठ बोल रहे?
देखिए, सीधी सी बात है, हम अगर कहें कि ब्रॉड मुद्दों पर चर्चा हो रही है, क्या रिफॉर्म होने चाहिए हैं, कैसे रिफॉर्म होने चाहिए हैं, 20 साल से 70 साल से एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स पे चर्चा हो रही है, वो एक अलग चीज है। अगर हम कहें कि इन कानूनों पे चर्चा हुई कि नहीं, वो अलग चीज है। अब लोग आज जो बैठे हैं, सारे किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो इन कानूनों के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो हमारा सवाल भी सरकार से यही था, क्या आपने इन तीन कानूनों के ऊपर चर्चा करी, विचार विमर्श किया और उसमें समझ में आ रहा है कि ऐसा रिकॉर्ड हमें कोई भी नहीं दिया गया और पीआईओ कह रहे हैं कि ऐसे रिकॉर्ड्स नहीं है हमारे पास। तो जो बात आ, सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट में दावा किया जा रहा है, वो कह रहे हैं हम 20 साल से चर्चाएँ कर रहे हैं। 20 साल से इन कानूनों के ऊपर चर्चाएँ कैसे हो सकती है? इन देखिए, जब एक ब्रॉड चीज पे चर्चा होती है वो एक चीज है, जब कानून बनता है वो क्लॉज बाय क्लॉज, उसके हर क्लॉज का एक मायना होता है, लोगों के साथ उसका डिस्कशन होता होना चाहिए, वो नहीं हुआ है, ये समझ में आ रही है।
ठीक है अंजलि जी, ये आ, सितंबर 2019 में ये नीति आयोग ने एक समिति गठन किया, जो अलग राज अलग अलग राज्य का जो, जो मुख्यमंत्री है और किस विषय के ऊपर, ये कृषि क्षेत्र के ऊपर एक समिति गठन किया और उन लोग बातचीत के बाद एक रिपोर्ट तैयार करके सितंबर 2019 में ये नीति आयोग में पेश किया। 16 महीना के बाद ये रिपोर्ट कहाँ है? नीति आयोग इस विषय, इस रिपोर्ट के ऊपर जो अलग-अलग राज्य का मुख्यमंत्री ने बातचीत किया, विचार किया, विमर्श किया, नीति आयोग का जो सबसे उच्च जो समिति है, जो गवर्निंग काउंसिल है, अभी तक वहां पे उन्होंने ये प्रेजेंट भी नहीं किया, बातचीत भी नहीं किया। इसका मतलब क्या है? सरकार दिखाने चाहते हैं कि हम सबसे बात करके ये कानून लाए, मगर सचमुच किसी किसी लोगों से बात किया। और इसमें फेडरलिज्म, भारतवर्ष का जो संघीय ढांचा है, क्योंकि ये जो कृषि है और कृषि का जो उत्पादन है ये कंकरेंट लिस्ट में है, क्योंकि ये राज्य सरकार का भी एक भूमिका है और केंद्र सरकार की। केंद्र सरकार कह रहा है कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जब आपका जो फसल होता है, जो उत्पादन करते हैं एक जगह, तो इसीलिए केंद्र सरकार आ गया। मगर राज्य सरकार कह रहा है भाई ये जो कृषि क्षेत्र है, ये ये सारी चीज अलग-अलग राज्य सरकार उन उन्हीं के ऊपर निर्भर करता है कौन सा कानून होना चाहिए, क्या नियम होना चाहिए, क्या अधिनियम होना चाहिए। तो इसका मतलब है भारतवर्ष का जो सरकार कह रहे कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, सचमुच ये कानून जिस तरह से लाए हैं, जिस तरह से एक मुख्यमंत्री का समिति का रिपोर्ट आपने नीति आयोग का गवर्निंग काउंसिल में पेश नहीं किया, इसका मतलब क्या है? ये हमारे जो मोदी जी का सरकार है दिल्ली में, ये सचमुच क्या भारतवर्ष का संघीय ढांचा को कमजोर कर दिया?
देखिए, जो तीन Farm Laws आए हैं इसका बहुत व्यापक इसका क्षेत्र है। इसमें मंडी की प्राइवेटाइजेशन के ऊपर असर पड़ता है, फार्मर्स की लाइवलीहुड के ऊपर डायरेक्ट असर पड़ रहा है, प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है, निजीकरण की बात हो रही है। एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट जो कि आवश्यक सूचनाओं, ये आवश्यक वस्तुओं का जो जो कानून है उसके अंदर जो होर्डिंग अलाउड नहीं है उसके ऊपर भी ये चेंजेस लाया है।
आवश्यक, हाँ।
तो इसमें लोगों के साथ विचार विमर्श होना बहुत जरूरी था। और साथ ही में जैसा आपने कहा एक फेडरल स्ट्रक्चर में जो भारत है उसके अंदर बहुत जरूरी था कि कम से कम स्टेट से तो बात की जाती, स्टेट्स के मुख्यमंत्रियों से बात की जाती। जब ये ऑर्डिनेंसेस आए, जैसा कि आपने कहा कोविड की महामारी के बिल्कुल जब प्रकोप लॉकडाउन के एकदम बाद जून के अंदर इनको लाया गया, खुद ही में ये एक अनडेमोक्रेटिक, गैर लोकतांत्रिक तरीका है किसी भी कानून को लाने का। इसमें बड़ा सवाल उठता है लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस का कि क्या ये सेंटर को लाने चाहिए थे ऐसे कानून, के स्टेट्स को लाने चाहिए थे, लेकिन ऑर्डिनेंस के रूप में इसको लाया गया और फिर सितंबर में पार्लियामेंट में इसको पेश किया गया।
और उसके बाद भी क्या हुआ आप जानते हैं, राज्यसभा में चिल्ला चिल्ली हुई है, वहां पे विरोधी दल का जो सांसद है उनको धरना में जाना पड़ा।
अब जब बिल्कुल देखिए सितंबर, बिल्कुल सितंबर में जब
हाँ हाँ
बिल्कुल देखिए सितंबर में जब ये लोकसभा राज्यसभा में आ, गया कानून, उस समय पर जो कंसर्न्ड मिनिस्टर थे, मंत्री थे, उन्होंने कहा कि इस पे तो कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए है, क्योंकि हमने चीफ मिनिस्टर से बात करके हाई पावर्ड कमेटी बनाई और उसमें पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश जैसे सरकारों के चीफ मिनिस्टर को बिठाया गया। उन्होंने जो आवश्यक वस्तुओं का जो कानून है उस पे चर्चा करके कहा कि ये बिल आना चाहिए, ये अमेंडमेंट्स आनी चाहिए हैं। तो उन्होंने ये पार्लियामेंट के फ्लोर पे कहा।
एक मिनट जी, और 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 पंजाब का मुख्यमंत्री आपका कैप्टन अमरिंदर सिंह जी बोला कि नहीं नहीं मैं तो नहीं कहा, मैं तो नहीं माना।
और जी बिल्कुल, तो पंजाब के मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने जी बिल्कुल
तो क्या सच है क्या असच है, समिति क्या बोला नहीं बोला किसी को मालूम ही नहीं है।
बिल्कुल, और हमने फिर उसके बाद नीति आयोग के वेबसाइट पे भी ढूंढा, हमें कोई रिपोर्ट नहीं मिली, मिनट्स नहीं मिले मीटिंग्स के, तो एक RTI एप्लीकेशन फिर लगाया गया नीति आयोग में ये कहने के लिए कि आप इस कमिटी जो आपने मुख्यमंत्रियों की बनाई थी उसकी हमारे साथ रिपोर्ट शेयर कर दीजिए और हमें बताइए कि कौन-कौन इन मीटिंग्स में आया, इस मीटिंग की मिनट्स क्या है वो भी हमें बता दीजिए। अब उसके जवाब में हमें ये कहा जा रहा है, नीति आयोग ने ये कहा है हम आपके साथ ये कुछ शेयर नहीं कर सकते, और उनका ये कहना है कि जो रिपोर्ट बनी वो नीति आयोग के गवर्निंग काउंसिल ने अभी अप्राइज नहीं करी है। जब मीटिंग होगी, as and when a meeting is held, हम उसको अप्राइज कराएंगे और फिर उसे हम पब्लिक करेंगे। अब देखिए गवर्निंग काउंसिल में कौन है नीति आयोग के, ये बहुत बड़ा सवाल है। नी-, नीति आयोग के गवर्निंग काउंसिल में सारे देश के राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर्स हैं यूटीज के, इन सबके साथ में चर्चा होनी चाहिए थी। अगर कोई रिपोर्ट आई है उसे छुपाया क्यों जा रहा है? अगर विचार विमर्श हुआ है स्टेट्स के साथ तो छुपाया क्यों जा रहा है? नीति आयोग के आप गवर्निंग काउंसिल के सामने भी नहीं रखा गया है वो। और ऐसी क्या टेयरिंग हरी है, ऐसी क्या जल्दी है कि इन कानूनों को थोपा जा रहा है लोगों के ऊपर। और जैसा कि आपने कहा, ना केवल पहले विचार विमर्श नहीं हुआ, पार्लियामेंट के अंदर भी जब इसके ऊपर बातचीत हुई, देखिए लोकतंत्र में लोगों का तंत्र है, लोगों का राज है, उन्हें जो कानून चाहिए वो बनने चाहिए हैं। तो ऐसे में पहले विचार विमर्श हो, उसके बाद पार्लियामेंट में हो। पार्लियामेंट में स्टैंडिंग कमेटी है, ये मांग करी गई कि सिलेक्ट कमेटी में इसको भेजा जाए, तो डिवीजन भी नहीं अलाउ हुआ और सीधा इन कानूनों को पारित कर दिया गया, पास कर दिया गया। और आज हम उसका रिजल्ट देख रहे हैं कि जब बिना किसी कंसल्टेशन और विचार विमर्श के किसानों के साथ में ये कानून पास किए गए हैं, तो आज हम देख रहे हैं कि किस तरह से लोग सड़कों पर उतरे हैं, किसान उतरे हैं, और वो सारे लोग जो समझ रहे हैं कि खाद्य सुरक्षा पर, पीडीएस के ढांचे पर भी इन कानूनों का कितना बुरा प्रभाव होगा, वो भी सब आज बैठे हैं और प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और सरकार ये बार-बार कह रही है कि लोगों को भ्रमित किया गया है। सरकार कह रही है हमने बहुत विचार विमर्श किया, लोग भ्रमित किए जा रहे हैं, कानून बहुत अच्छे हैं, अब आप हमारे साथ क्लॉज बाय क्लॉज कंसल्टेशन करिए। क्लॉज बाय क्लॉज कंसल्टेशन पहले किया जाना चाहिए, बाद में नहीं किया जाता है। कानून पारित करने के बाद में क्लॉज बाय क्लॉज कंसल्टेशन कैसे होगा?
अंजलि जी, एक आखिरी सवाल है, और ये सवाल है ठीक जिस विषय के ऊपर हम लोग बातचीत कर रहे थे उसी के साथ नहीं है, आ, अलग विषय है, मगर ये सूचना का अधिकार के जो कानून है इस विषय के ऊपर। कुछ दिन पहले दिल्ली का सबसे उच्च न्यायालय high court, Delhi high court ने एक ऑर्डर दिया कि आप जैसे व्यक्ति, आप सूचना का अधिकार के कानून को इस्तेमाल करके आप अलग-अलग सरकारी मंत्रालय, डिपार्टमेंट से सवाल उठा रहे हैं। आप दिल्ली हाई कोर्ट कह रहे हैं कि आपको बता, बताना पड़ेगा आप क्यों ये सूचना चाहिए, why are you seeking this information? और आपका क्या कहना है कि ये जो सूचना का अधिकार का जो कानून है इसके छह ब्रैकेट में दो धारा का उल्लंघन हो रहा है। आप जब कुछ सूचना किसी से मांग रहे, कोई सरकारी दफ्तर से मांग रहे, कोई सरकार, सरकारी मंत्रालय से मांग रहे, डिपार्टमेंट से मांग रहे, आपको बताने का कोई जरूरत नहीं है आप क्यों ये सूचना मांग रहे। तो ये बहुत ही चिंता का एक विषय है जिस तरह से दिल्ली हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया। और आप क्या लग रहे हैं, इसको आपको चैलेंज करना चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए कि ये गैर कानूनी है जिस तरह से दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर है? ये, ये आखिरी सेकंड।
जी आपने जी आपने जो ये सवाल उठाया है ये बहुत ही ज्वलंत सवाल है और आज की तारीख में आ, सभी सूचना का अधिकार इस्तेमाल करने वाले लोग इस देश के इसके बारे में वरिड भी होंगे। आ, इस दिल्ली हाई कोर्ट ने जो सूचना का अधिकार कानून है उसमें लिखा है, धारा छह में लिखा है कि जो सूचना मांगना चाहते हैं उन्हें कोई रीजन देने की जरूरत नहीं है कि उन्हें सूचना क्यों चाहिए, ये कानून में लिखा हुआ है। अब दिल्ली हाई कोर्ट ने ये कह दिया है कि अगर किसी को सूचना चाहिए तो वो बताएं कि उन्हें सूचना क्यों चाहिए है। देखिए, ये बहुत लेवल्स पर प्रॉब्लमेटिक है। एक तो ये है कि कानून के ही विरोध में जाता है ये जजमेंट, इसीलिए भी इसको हटाना जरूरी है, इस जजमेंट को चैलेंज भी करने की जरूरत पड़ी तो किया जाएगा। दूसरी चीज ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी कह रखा है कि सूचना का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार है लोकतंत्र में, हमारा बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है इन अ डेमोक्रेसी। अब किसी को भी ह्यूमन राइट एक्सरसाइज करने के लिए कारण नहीं बताने की जरूरत होती है। यदि हमारे राइट को नहीं दिया जाए तो जो हमारे राइट नहीं दिया वो हमें बताएं कि क्यों नहीं दे रहे हैं, हमें नहीं बताने की जरूरत होती है। तो ये जो कान, ये जो जजमेंट आया है ये बहुत प्रॉब्लमेटिक है। ऐसा एक जजमेंट पहले भी आया था मद्रास हाई कोर्ट के थ्रू कुछ साल पहले, और उस समय पर भी जब कोर्ट को धारा सिक्स के बारे में बताया गया, धारा छह के बारे में, तो कोर्ट ने खुद ब खुद उस ऑर्डर को रिकॉल कर लिया था। तो हम कोशिश यही हमारी और उम्मीद भी यही है कि सर, कोर्ट ये धारा छह को समझेंगे और इस ऑर्डर को भी रिकॉल करेंगे। देखिए परंजोय जी, ये जो सब चीजें हैं ये आपस में ऑफ कोर्स लिंक्ड हैं। हम देख रहे हैं कि जब सूचनाएं लोगों के पास नहीं होती हैं, जो कानून भी जैसे लाए जा रहे हैं, धारा चार जो सूचना का अधिकार कानून है उसकी कहती है कि जो भी कानून लाया जाए, पॉलिसी लाई जाए, उसको पहले पब्लिक में रखा जाए, और वो बार-बार ऐसे से जो धाराएं हैं उनका उल्लंघन होता है। हम देख रहे हैं कि हर साल, हर महीने हमारे देश में लोग सड़कों पर उतर रहे हैं, वो चाहे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो, चाहे Farmers Laws हो, चाहे लेबर कोड्स हो, वो इसलिए भी होता है क्योंकि सरकारें पहले से लोगों को बताती नहीं है कि वो क्या कर रही हैं, सूचना नहीं देती हैं, उनसे कंसल्ट नहीं कर रही हैं, और जब तक वो नहीं होगा प्रोसेस तो लोकतंत्र में हम देखते रहेंगे कि लोग सड़कों पर उतरेंगे क्योंकि उनके जो मतलब का कानून है, पॉलिसी है, वो बनेगा नहीं। तो ये बहुत जरूरी है कि सूचना के अधिकार कानून को भी प्रोटेक्टेड रखा जाए और सरकारें जो हैं वो पारदर्शी तरीके से काम करें, लोगों से विचार विमर्श करके, कंसल्ट करके उनको काम करें, वरना जिस तरीके की सिचुएशन हम आज देख रहे हैं जमीन पे, ये बार-बार आती रहेगी।
धन्यवाद अंजलि जी, आपने सूचना का अधिकार का कानून के बारे में अच्छी तरह से आप समझते हैं। आपने आपने उदाहरण दे के बताया किस तरह से सरकार आम आदमी के साथ सूचना देने के लिए तैयार नहीं है। धन्यवाद। आप सब, आप सुन रहे थे अंजलि भारद्वाज जी को, सामाजिक कार्यकर्ता है, और आप सब देखते रहिए NewsClick.